नमस्कार दोस्तों, sandhya ki rasoi है में आप लोग का स्वागत है। आज हम बनाएंगे व्रत के लिए sabudane ka cheela। तो चलिए शुरू करते हैं sabudane ka cheela कैसे बनाते हैं।
sabudane ka cheela बनाने के लिए sabudana मैंने दो घंटे पानी में भिगो लिया था और ये उबला हुआ आलू इसे हम ग्रेट कर लेंगे। आप चाहें तो हाथों से मैश कर लें और फिर हम इसमें डाल लेंगे हरी मिर्च दो कटी हुई, हरी धनिया एक चम्मच कटी हुई और ये करी पत्ता है, ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें, ना ना नहीं हो तो ना डालें। और ये नींबू का रस डाल देंगे एक चम्मच और इसमें डाल देंगे भुना हुआ जीरा पाउडर और इसमें दो चम्मच डाल देंगे सिंघाड़े का आटा। आप खाते हो तो ज़रूर से डालें इसे। और इसमें सेंधा नमक डाल दें, सेंधा नमक ना खाते हो तो उसे ना डालें और इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। इसमें अब हम डाल देंगे, ये है मूंगफली का मूंगफली का पाउडर है, हमने मूंगफली भून लिया था, उसे पीस लिया था, उसे दो चम्मच डालेंगे। इससे बहुत अच्छा बाइंडिंग आता है और अच्छा टेस्ट भी आता है। तो इसे अच्छे से मिला लेंगे और हाथों में थोड़ा सा तेल लगाकर और इसे अच्छे से मिक्स कर कर और देखिए इसकी दो लोइयाँ हम बना लेंगे इतने बड़े-बड़े। और अब हम इसे बेलेंगे। तो बेलने के लिए हम पहले चकले पे ना ये प्लास्टिक रख लेंगे ताकि ये चिपके नहीं। अगर आप नहीं रखना चाहते तो हाथों में तेल लगाकर इसे कर लें और नहीं तो ऐसे प्लास्टिक रखेंगे और फिर इसे हम कवर कर देंगे। नीचे से ये प्लास्टिक पे ही है, ऊपर से भी हम इसे कवर कर देंगे ऐसे और हल्के हाथों से इसे रोल करेंगे। और ये देखिए बिल्कुल आसानी से बिलकर तैयार हो जाएगा। और अब हम गैस पे रखेंगे तवा और तवा गर्म हो जाए थोड़ा सा ग्रीस कर लेंगे तवे को। आप घी तेल किसी भी चीज़ से जो खाते हो, तो मैं यहाँ घी डाल रही हूँ और इसे ग्रीस कर लेंगे और इस पे हम डाल देंगे sabudane ka cheela। ये देखिए बहुत ही आसानी से बन जाता है ये। और इसे हम सेक लेंगे। ये और सब चीलों से थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है तो इसे ध्यान से सेकें। एक तरफ से हो जाए फिर हम दूसरे तरफ से पलट पलट कर और ये देखिए बिल्कुल तैयार हो गया हमारा चीला। और मैं आप लोग को एक तरीके से और बता दे रही हूँ, इस पे हम रखेंगे घी डालेंगे और फिर एक चीला डालेंगे और इसे बीच में हम होल कर देंगे और इसमें तेल डाल देंगे या घी डाल देंगे, जो भी आप डालना चाहें, और फिर करेंगे। इस तरीके से भी बना लेते हैं और ऐसे भी बनाते हैं, बहुत ही आसानी से, बहुत ही टेस्टी बनता है। देखिए ये बनकर तैयार। और इसे आप चाहें तो चटनी से खाएं, दही से खाएं। मैंने यहाँ पे दही और चटनी दोनों रखे हैं। और रेसिपी पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि नोटिफिकेशन पहुंच जाए आपके पास। और अगला वीडियो जल्द लेकर आऊँगी, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।